ड्रविज자 दोस्तों टेकर्टी में आपका पर सवागत है और आज में बात करने वाला हुई इस वीडियो में वीलियन कैप्चर प्लस याने जी हाँ फिल प्लिपकर्ट का जो नया फोन लाउंच हुआ है विलियन कैप्चर प्लस उसके बारे बात करने वाला है कि क्या या वर्थ करता है लेना या नहीं तो दोस्तों मैं कुछ रिजन्स बताऊंगा लेने के और कुछ रिजन्स बताऊंगा नहीं लेने के तो सबसे पहले बात करते हैं इस फोन के स्पेसिफिकेशन की तो उसाइद आप लोग को पता है चल गया होगा कि इसमें दो वेरियंट आ रहे हैं एक 3GB RAM के साथ और एक 4GB RAM के साथ तो जो यह विल्कुल आप मान के चलो कि विल्कुल Redmi Note 4 के बराबर है लेकिन इसमें जो प्लस पॉइंट है इसमें पीछे dual camera मिलता है जिसके वजह से आपको portrait mode में bokeh effect मिलता है फोटो गरे में तो वहाँ पर DS DSLR वाली DSLR वाली feel आती है कहां अपने DSLR से फोटो लिया जो आजकल fashion बन गया dual camera का तो इस phone के उपर सवाल खड़े कि यह कहां से made in India है क्योंकि सबको पता है कि इंडिया में processes वगरे नहीं बना जाते हैं इसके जो chipset वगरे नहीं बना जाते हैं तो वह सब बाहर से इंपोर् जी इंडिया के इंडिया में आ सेंबल हो रहा जैसे रड लिज़ी का फॉंस या निस्वाम यानि जो messing जो मेलिं इंडिया बनते हैं इंडिया मेर तो वह मेन् बाहर से उसके सारे आते हैं इसकर यहां पर यह आते हैं तो तो सेम इस ही तरीके का कुछ यह फोन है व过 घıntर बात करते हैं कि 11000 रुपए में और 13000 रुपए में यह वर्थ करता है कि नहीं तो सबसे पहली बात इसको compare कर लेते हैं Lenovo K8 Plus से क्योंकि Lenovo K8 Plus भी Dual Camera दे रहा है साथ में Specifications भी लगवग सेम है Snapdragon का processor है थोड़ा सा उसकी performance बढ़ा देता है और उसकी camera का quality भी अच्छा है और साथ में front camera है उसमें 8 Megapixel है और इसमें आपको 5 Megapixel बिलता है एक तो लोग का trust है flip card के उपर और साथ में flip card गए पहला phone है तो हो सकता है थोड़ा सा हाइप बना रहे है और लोग इसको लेना चाहें और साउमी के phone उतने जल्दी अवेलेबल नहीं रहते हैं अगर अवेलेबल रहता है तो लोग उसको प्रीफर करेंगे क्योंकि सेम स्पेसिफिकेशन्स है साउमी के टककर में बिल्कुल और साउमी में साइध इतने range में आपको dual camera phone नहीं मिलने वाला है अभी फिलाल आपको डिजाइन भी काफी अच्छा है और इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें 3500 mAh की बैटरी है तो final में अगर मेरे वर्ट्स जो रहेंगे इस phone के लिए तो मैं यह बोलूँगा कि हाँ billion capture plus लेना वर्थ करता है आप ले सकते हो इसको खरीच सकते हो यूज करो बागी के जो इस exclusively तो मुझे उमीद है कि कुछ न कुछ offer ओ लोग देंगे और offer के टाइम पर आप खरीच सकते हो इस phone अविलेबल हो लोगाना 15 नौवंबर से तो आप ले सकते हो ठीक है तो फिलाल आपको इस specifications पता होंगे इसके लिए मैंने details नहीं बता है सीधा ही बता है कि आपको इस phone ले लिजन नहीं है कि इसको ना ले और रैम भी इसमें बढ़िया है तीन जी भी है और चार जी वाला रैम है इसमें एक्स्ट्रा एक्स्टी काड भी लगा सकते हैं तो कोई problem नहीं होगा तो दोस्तों उमीद है आपको वीडियो पसंद आगा होगा अगर आपको पसंद है तो अगर दोब आपको कुछ सवाल हो तो नीचे कमेंट करके जरूर करे जन्यद्द सब्सक्राइब करे सात्थ में आप कोई भी आने वाली वीडियो को मिस ना कर सके तो वीडियो देखने के लिए, थैंक्स op